हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको आपका upi pin set करते हुए otp नहीं आ रहा तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग बताऊंगा जो कि आपको आपके मोबाइल में चेक करनी होगी। और इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, वो वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो भी आप देख लेना। जो उस वीडियो में मैंने आपको बताया है वो मैं इस वीडियो में आपको नहीं बताऊंगा, इसलिए आप वो वीडियो भी देख लेना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप अपने मोबाइल की सेटिंग में चले आइए। और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए ये नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पर, और ऐप नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिए। और जिस भी ऐप में आप कोशिश कर रहे हैं, जैसे फ़ोनपे, भीम, गूगल पे, वो यहाँ पर आप देखिए, ये मैं आपको जी गूगल पे पर दिखा रहा हूँ। ये इसके नोटिफिकेशन यहाँ पर ये ऑफ़ नहीं होने चाहिए, ये ऑन ही होने चाहिए। अगर ये ऑफ है तो इस वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाती है कि हमको कोई भी otp नहीं आती। आप अपने मोबाइल में चेक करना, जिस भी ऐप में आप कर रहे हैं, जैसे फ़ोनपे, गूगल पे, भीम, ये मैं आपको पेटीएम का भी दिखा रहा हूँ। ये यहाँ पर ये नोटिफिकेशन यहाँ पर शो नोटिफिकेशन पर होने चाहिए, ये बंद नहीं होने चाहिए। और एक सेटिंग मैं आपको और बताता हूँ, किसी किसी मोबाइल में ये कॉन्टैक्ट के ऑप्शन में एक सेटिंग मिल जाती है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैं कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर रहा हूँ और ये मैं कॉन्टैक्ट में गया जैसे ही, यहाँ पर ये थ्री डॉट पे क्लिक करके एक सेटिंग मिल जाती है, लेकिन मेरा ये एम आई का मोबाइल है, इसमें यहाँ पर वो नहीं मिल रही। ये मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको भी आपके मोबाइल में वो सेटिंग यहाँ पर ना मिले तो आप कहाँ पर वो सेटिंग देखना, आप मोबाइल की सेटिंग में चले जाना और सेटिंग में जाने के बाद ये सिस्टम ऐप लिखा होगा, सिस्टम ऐप्स, ये इस पर क्लिक कर देना। और यहाँ पर ये कॉल सेटिंग का ऑप्शन है, ये कॉल सेटिंग पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे ये देखिए, ये ब्लॉक लिस्ट का ऑप्शन है जो ये यहाँ पर ऑन है। और मैं आपको अभी दिखाता हूँ, ये ब्लॉक लिस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर आप देखिए, आपने एसएमएस की कोई ब्लॉक लिस्ट तो नहीं बना रखी, क्योंकि मैंने देखा है ट्रू कॉलर में बैंक वाले नंबर को भी कई बार कई बार फ्रॉड या स्पैम ऐसा ही बताता है और हम वो उसको ब्लॉक लिस्ट में डाल देते हैं उस नंबर को। इस वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि ट्रू कॉलर को थोड़ी देर के लिए डिलीट करके फिर ट्राई कर सकते हैं, आपकी otp आ जाएगी शायद।
और यहाँ पर आप चेक कीजिए, आपने ये block call for block message from stranger वाला जो ऑप्शन है आपने ये अलाउ कर रखा है, क्योंकि हमको सभी नंबर से मैसेज आना चाहिए, क्योंकि बैंक के जो मैसेज होते हैं हर बार अलग-अलग नंबर से आते हैं। ये अगर आप ब्लॉक लिस्ट में डाले होंगे तो भी आपको ये OTP की प्रॉब्लम आ सकती है। और यहाँ पर मैं एक सेटिंग आपको और बताऊंगा। ये देखिए, ये गूगल पे पे जैसे ही मैंने लॉन्ग क्लिक किया, यहाँ पर ऐप इन्फो ये निकल कर आ जाता है। अगर आपके मोबाइल में ऐसे निकल कर आ जाए तो ठीक है, नहीं तो आप ये मोबाइल की सेटिंग में जाकर आपके मोबाइल में लिखा होगा मैनेज ऐप या इंस्टॉल्ड ऐप, ये इंस्टॉल्ड ऐप पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर जिस भी ऐप में आपको प्रॉब्लम आ रही है, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे, आप अपना वही ऐप ढूंढिए। और ये मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर गूगल पे में दिखाऊंगा कि गूगल पे, ये मैं यहाँ पर ये सर्च करता हूँ गूगल पे, और ये देखिए ये गूगल पे आ गया है। यहाँ पर आप ऐप परमिशन पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ये सारी परमिशन आपकी ऑन ही होनी चाहिए। ये एसएमएस वाली परमिशन तो खासकर आपकी ऑन ही होनी चाहिए। अगर ये पहले से भी ऑन है तो इसको एक बार आप ऑफ़ करके फिर से ऑन कर दीजिए और फिर अपने जिस भी ऐप में आप ट्राई कर रहे हैं उसमें आप ट्राई कीजिए, आपको OTP आ जाएगी। और सबसे लास्ट जो सेटिंग है, जो मतलब एक ख़ास बात यह है मैं आपको बता देता हूँ, वो भी आप अपने ज़रूर आप देखना, आपका जो रिचार्ज है वो ख़त्म नहीं होना चाहिए। आपका रिचार्ज उस सिम में होना ही चाहिए, एक्टिव होना चाहिए वो सिम बैंक वाला। आपके सिम में मैसेज आते हों और आपके सिम की मैसेजिंग की सेवा भी चालू हो, आपका सिम एक्टिव ही होना चाहिए। बस यही कुछ सेटिंग थी जो कि आपको आपके मोबाइल में चेक करनी है और ये सेटिंग ठीक करने के बाद आपको OTP आ जाएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।